समाज में जीवन यापन करना और समाज के तौर तरीकों में जीना एक अपने आप में भी और साथ ही साथ जो समाज के बदलाव है और संस्कार हैं उनके बारे में जो परिवर्तन लाने की कल्पना है और साथ ही साथ जो परिवर्तन के साथ साथ उसमें नए नए प्रयोजनात्मक भी है और साथ ही साथ जो आने वाली पीढ़ी है उनको किस तरीके से ज्ञानवर्धक दिया जाए, इसको लेकर के प्रदीप जी साथ में हैं और साथ ही साथ माधवलाल यादव जी भी हमारे साथ में हैं और उनसे ही चर्चा करेंगे किस तरीके से जो मानव जीवन है और साथ ही साथ इसमें बदलाव किए और ख़ासतौर से जो विधवा महिला हैं और तलाकशुदा जो महिलाएँ हैं उनकी जो घरेलू हिंसा है या इस तरीके से माना जाए कि जिस तरीके से जो तलाकशुदा हैं या फिर जो विधवाएँ हैं उनके ऊपर जो प्रताड़ना के जो शिकार होती हैं, प्रताड़ना के शिकार के साथ ही साथ जैसे ही उनके ऊपर प्रताड़ना होती है उसके बाद आत्महत्या, चाहे अग्नि स्नान करके अपने जो आत्मदाह है उसको लेकर के भी काफ़ी ज़्यादा भारतीय जो आगे चल के जो परिवर्तन हुई है और ख़ास तौर से जो पिछले वर्ष की ही बात किया जाए तो बलौदा बाजार में भी जिस तरीके से जो घटित घटना है उसको भी देखा देखा गया था और इसमें बदलाव लाने के लिए प्रदीप जी हमारे साथ में हैं जो अध्यक्ष हैं और ख़ासतौर से जो विधवा महिला हैं उनके लिए अलग से जो कार्य हैं और समाज से जोड़ने का जो परिकल्पना है उसको लेकर के आगे बढ़ रहे हैं। तो प्रदीप जी, किस तरीके से जो समाज के जो लोग हैं और साथ ही साथ जो विधवा सुधा है और तलाकशुदा जो महिलाएं हैं उनके बारे में किस तरीके से विचारधारा और कब से ये विचारधारा आपके मन में जागृत हुई और इसको बदलाव लाने के लिए आप प्रयत्नशील रहे?
सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूँ कि मैं जब छोटा था तो हमारे साथ में हमारे साथ में ये घटनाएँ सामने में आती थी कि हमारे परिवार में, समाज में कोई विधवा महिलाएँ हैं तो उनको किसी भी प्रकार के पूजन और शुभ कार्य में सामने नहीं आने दिया जाता था। कई बार ऐसा होता था कि जवान बेटियाँ जो है वो भी विडो हो जाती थी, पर वो उनको भी सामने नहीं आने दिया जाता था। तो ये चीज़ जो बचपन से या युवावस्था से मेरे दिमाग में जो घर करके गई, उसी समय से मेरा एक उद्देश्य बन गया था कि मुझे आगे जा कर के जब भी मौका मिलेगा मैं इन ऐसी महिलाओं के लिए समाज में कुछ न कुछ करना चाहूँगा। यही जो बातें थी, इस बातों को लेकर के आज जब मुझे मौका मिला समाज के प्लेटफार्म पे, मैं कई समाजों से जुड़ करके इन प्लेटफार्म के ऊपर में आकर के ये विधवा पुनर्विवाह के बारे में परिकल्पनाएँ की और इसमें आगे बढ़ा। इसमें आगे बढ़ते समय मुझे एक चीज़ और ध्यान में आई कि वर्तमान परिवेश में एक और बड़ी महिलाओं के साथ दुर्दशा हो रही है। वो हो रही है कि महिलाओं के साथ में तलाक के मामले बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं।
जवान महिलाएँ, जवान बेटियाँ जो है वो तलाकशुदा हो जाती है किसी कारण से और उनका जीवन यापन करने के लिए भविष्य में कोई भी सहारा नहीं रहता है। और हमारे समाज में जितने भी परिचय सम्मेलन होते हैं वर वधू के, उन जगहों पर भी जो है उनको ऐसा कोई प्लेटफॉर्म नहीं मिलता है कि वो अपने आप को वहाँ पर ले जा कर के प्रस्तुत करे और अपना जीवन साथी चुने। इसीलिए हमने जो है ये किया कि सभी जाति, धर्म, वर्ग के लोगों के लिए एक प्लेटफॉर्म तैयार किया कि इस प्लेटफॉर्म के ऊपर में जो है ऐसी विधवा और तलाकशुदा महिलाएँ आए और इनका हाथ थामने के लिए कई कुंवारे लोग भी आते हैं सामने, तलाकशुदा और विधुर लोग भी आते हैं। और यही हमारा उद्देश्य है कि ज़्यादा से ज़्यादा ऐसी महिलाओं को फिर से अपना जीवन जीने के लिए मौका मिले।
अच्छा, ये बताइएगा प्रदीप जी, जिस तरीके से जो समाज के सुधार के लिए है और ख़ास तौर से समाज में जो परिवर्तन लाने के लिए, तो इसमें कितने वर्षों से आप लगातार काम कर रहे हैं और क्या-क्या सफलता हासिल किए हैं?
हम लोग ये तो हमारा रायपुर ब्राइट फाउंडेशन हमने इसी साल पंजीकृत करके काम चालू किया है। इसके पहले हम दूसरी संस्था के साथ में काम करते थे, वहाँ करीब चार साल से हम लोगों ने काम किया है और वहाँ पर भी जो है हमने इस प्रकार के आयोजन करके और अच्छे रिस्पांस लोगों को दिए हैं, महिलाओं को जीवन साथी तलाशने का मौका दिया है और सामूहिक विवाह भी कराए हैं।
अच्छा, हमारे साथ में माधवलाल यादव जी भी हैं, उनसे ही जानेंगे किस तरीके से माधवलाल जी, जिस तरीके से जो समाज है और समाज में परिवर्तन की अगर बात होती है तो एक युवा हमेशा साथ में खड़ा हो जाता है। आप यूथ की भी बात करते हैं, यूथ में किस तरीके से आप देखें कि किस तरीके से बदलाव होना चाहिए और साथ ही साथ जो आने वाली पीढ़ी है उसको लेकर के भी अलग से जो परिकल्पना है और साथ ही साथ आने वाली पीढ़ी के जो सुधार है उसको लेकर के प्रयास किए हैं और आने वाली जो पीढ़ी है उसको सुधारने के लिए और अनेकों प्रयास जो करते हैं और उसमें साथ ही साथ किस तरीके से आप प्रयोग कर रहे हैं जिसमें सुधार हो सके, खासतौर से नशा मुक्ति को लेकर के आपने बात की।
जी आ, मैं पहली बात तो आपको बता दूँ कि ये जो अभी हमारे आदरणीय सीतू जी ने बात कही है आ, ये हम सबके मन में बचपन से था, हमारे साथ भी ऐसा हुआ है, परिवारों में ऐसा हो रहा है। तो इसलिए हम ये विधवा, विदुर, तलाकशुदा महिलाओं के लिए हम लोग ये कार्य करना स्टार्ट किए हैं। अभी मैं ये देख रहा हूँ कि जो युवा पीढ़ी है, युवा पीढ़ी भी ना कहा जाए बल्कि किशोरावस्था के जो बच्चे हैं, ये अभी छोटे छोटे बच्चे हैं। आप किसी भी मध्यम वर्गीय गरीब बस्ती में चले जाइए या शहर के किसी भी चौक में आप देर रात को चले जाइए या सुबह अर्ली मॉर्निंग चले जाइए, आपको दो चार लोग ग्रुप में बैठे मिलेंगे और वो कोई ना कोई नशा कर रहे होंगे। और बहुत गंभीर बात यह है कि नशा सिलोसन को सूंघना, इस टाइप की जो चीज़ें आ गई हैं और मेडिकलों में भी आप देख रहे हैं बहुत सी नशे की टेबलेट्स, इंजेक्शन बिक रहे हैं जिसमें कोई प्रतिबंध भी नहीं है। हमारी जो ये संस्था है रायपुर ब्राइट फाउंडेशन, हम सिर्फ न सिर्फ विधवा बहनों के लिए काम करेंगे बल्कि राष्ट्र हित में, समाज हित में, खास करके युवाओं के लिए नशा मुक्त कैसे हो और कैसे हम उनको शिक्षा की ओर आगे ले जा सकें, कैसे उनके परिवारों के लिए हम कोई संस्कार की बात कर सकें। संस्कार शिविर भी हम लोग लगवाएंगे आने वाले समय में ताकि उनको संस्कार मिले और इस प्रकार से हम युवाओं के क्षेत्र में काम करेंगे।
जिस तरीके से अपराध की जो बढ़ने की जो प्रवृत्ति है और ख़ासतौर से अपराध में जो अभी ज़्यादा बढ़ावा हुआ है और ख़ासतौर से जो राजधानी है वो अपराध का गढ़ भी बनते जा रहा है। कहीं ना कहीं ये जो कारण है वो नशा का भी है और जो किशोरावस्था के जो लोग हैं, बच्चे हैं, उनका भी कहीं ना कहीं इसमें कारनामा दिखता है। और साथ ही साथ जिस तरीके से माधवलाल जी ने आपने बताया कि इसमें अनेकों कार्य करेंगे और साथ ही साथ संस्कार की भी बात की, तो इसको लेकर के भी कहीं ना कहीं जो जागरूकता है उसमें मानसिकता और साथ ही साथ जो समाज के लोग हैं उसमें भी परिवर्तन आने की जो संभावना है उसको लगातार हो रही। पर यहाँ जो जैसे ही सामाजिक और खा, खास तौर से जो एनजीओ की अगर बात किया जाए उसमें भी अभी अभी कई ऐसे हैं जिसमें सुधार की जो प्रक्रिया है उसको लागू कर रहे हैं, पर ऐसा सुधार की और कई संभावनाएं हैं जिसको आप करना चाहते हैं और ख़ास तौर से आने वाली जो पीढ़ी है और जिस तरीके से अगर आप यूथ में और जैसे जो तलाकशुदा लोग हैं इनके इनको लेकर के भी अनेकों कार्य किए हैं, अब क्या उपलब्धियां प्राप्त की हैं आपने और किस तरीके से जो उपलब्धि हैं उसमें सहभागिता निभाते हुए अनेकों जो समाज के लोग हैं उनमें परिवर्तन के बदलाव।
देखिए, जो तलाक के जो मामले अभी समाज में बहुत गति से बढ़ रहे हैं, पता नहीं साल डेढ़ साल होता है आज के युवा जो शादी कर रहे हैं, साल डेढ़ साल के अंदर ही तलाक की भावना उनमें आ रही है। मैं कहीं ना कहीं इस बात को मानता हूँ और समाज में जो बात होती है वो यही है कि कोई ना कोई कमी हमारे संस्कारों में हो रही है कि हम इतनी ज़्यादा छूट, खास करके पश्चिमी सभ्यता को इतना ज़्यादा हम अपना रहे हैं कि बच्चे जो हैं आज माता पिता या समाज का डर है उनके अंदर से ख़त्म हो रहा है। जो हमारी भारतीय परंपरा है, भारतीय संस्कृति है, जो हिंदू संस्कृति है या मुस्लिम संस्कृति, इतनी अच्छी संस्कृतियाँ हैं, वो आज कहीं ना कहीं पश्चिम सभ्यता के प्रभावित होकर प्रभावित हो रही और आज बच्चे जो हैं इसी वजह से बहुत जल्दी आकर्षण जो लोगों का ख़त्म हो रहा है और ये तलाक के मामले बढ़ रहे हैं। तो हमारी संस्था तलाकशुदा लोगों को भी ये मदद दे रही है कि वो पुनर्विवाह कर सकते हैं करके, और वो वैध तलाकशुदा जो विधिवत समाज के द्वारा या कोर्ट के द्वारा मान्यता प्राप्त तलाकशुदा लोगों को ही हम मंच प्रदान कर रहे हैं। हमारी जो संस्था है रायपुर ब्राइट फाउंडेशन, पिछले बार भी हम लोगों ने किया और इस बार भी उनको अवसर दे रहे हैं।
इस वर्ष किस तरीके से आप का जिस तरीके से जो विधवा जो महिलाएं हैं और तलाकशुदा जो महिलाएं हैं, उनको लेकर के इस वर्ष जो आप कार्यक्रम कराने जा रहे हैं उसमें किस तरीके से सफलता है और ख़ास तौर से इसमें जो कार्य है और साथ ही साथ कितने लोग इसमें सम्मिलित होने जा रहे हैं, इसके तमाम चीज़ों के बारे में कुछ।
देखिए, हमारा जो आयोजन है राष्ट्रीय स्तर का है और जयपुर से भी एंट्रीज आ चुकी है, हैदराबाद से और नागपुर से भी आ चुकी है। और ज़्यादातर ये होता है कि 29 अप्रैल को हमारा कार्यक्रम है रंग मंदिर गांधी चौक में। ऑन द स्पॉट भी हमने पंजीयन की सुविधा वहाँ पे दे रखी है और लोग उस दिन भी पंजीयन कराएंगे और उनका परिचय होगा। फिर परिचय के ठीक एक माह एक माह पश्चात विशेष मुहूर्त देख के हम लोगों के सामूहिक विवाह भी संपन्न कराएंगे उनके रीति रिवाज से। अगर हिंदू है तो हिंदू रीति रिवाज से करवाएंगे, मुस्लिम जोड़े हैं तो मुस्लिम रीति रिवाज से होगा, ईसाई है तो पादरी को बुला के उस रिवाज से करेंगे, सिख है तो उसके रिवाज से हम उस विवाह को संस्कार को संपन्न कराएंगे। और न सिर्फ हमारी संस्था बल्कि शहर के और भी कई गणमान्य संस्थाएं हैं, महाराष्ट्र मंडल है और भी जेसीआई की संस्था है, ये सब संस्थाएं हमको सहयोग कर रही है। और इस पूरे आयोजन में मैं आपको एक प्रक्रिया और भी बताना चाहूँगा कि सिंपल सा पंजीयन का प्रक्रिया हमने रखा है, उसमें जो कैंडिडेट है अगर विधवा है तो उसको पति के अपने मृत्यु सर्टिफिकेट जमा करने होंगे, दो बड़े साइज के फ़ोटो लगाने होंगे और आधार कार्ड की कापी चाहिए होगी, बच्चे हैं तो बच्चे की जानकारी, ये छोटी छोटी बातें हैं, वो बहुत फॉर्मेलिटीज है पूरी करनी ज़रूरी है। और अगर जो विदुर है वो बताएगा कि उसको कितने इनकम है, उसकी पत्नी की डेथ हुई है तो उसका डेथ सर्टिफिकेट और वो किस प्रकार से कार्य कर रहा है, कैसे भरण पोषण करेगा। और हम ये भी सुविधा दे रहे हैं, अगर दोनों को रिश्ता जब पसंद आ गए एक दूसरे को तो हमारे जो काउंसलर हैं, जिसमें वकील भी रहेंगे, समाज से भी प्रसिद्ध लोग रहेंगे, दूसरे अन्य समाज के वरिष्ठ लोग रहेंगे, ये काउंसलिंग करा के दोनों को फ्री करेंगे कि हाँ भाई ऐसा ऐसा है और आप ये शादी कर सकते हैं। हमारी संस्था ये भी कर रही है, जैसे शादी हो गई, छः जोड़े का मैं हमने पिछले साल कराया, इस बार भी उन जोड़ों को हम बुला रहे हैं, उनका मंच में बुलाकर उनका सम्मान भी करेंगे, उनके सुख दुख की बातें भी शेयर करेंगे, उनको कैसा लगा, हमारी संस्था का योगदान कैसा रहा, ये भी हम करने जा रहे हैं।
इस तरीके से जो संस्था और समाज की जो योगदान है, ख़ास तौर से जब समाज में लोग आपस में जुड़ने लगते हैं और ख़ास बात यह है कि हर जाति धर्म को लेकर के एक नया प्रयास करने के ऊपर और साथ ही साथ इसमें सफलता हासिल करने की जब बात आती है तो अपने आप में एक उमंग की कड़ी भी होती है। तो इसको लेकर के माधवलाल जी ने एक अच्छा से प्रयोजन भी दिया और ख़ासतौर से जो ये इस तरीके से जो कार्य होते हैं उसमें समाज के लोग ही आगे बढ़ करके इसमें अपनी जो सहभागिता है उसको निभाते हैं। कैमरा पर्सन भगत के साथ Akhilesh Tiwari, Glibs news, रायपुर, Chhattisgarh।
For more information, log on to www.glibs.in.